आज का नोटिफिकेशन एक बड़ा नोटिफिकेशन है। बड़ा दो मायनों में है। एक तो देश की सबसे बड़ी परीक्षा है ये, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि यूपीएससी की सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूँ मैं। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ज़ीरो पीरियड। ज़ीरो पीरियड में आज के इस बड़े विज्ञापन की बात करने को हम तैयार हैं। बड़ा दो मायने में इसलिए मैंने कहा क्योंकि एक तो बड़ी परीक्षा है, आप सभी जानते हैं कि देश की जो सबसे बड़ी परीक्षा होती है उनमें से एक है ये यूपीएससी की सिविल सर्विस परीक्षा। दूसरा, ये विज्ञापन काफ़ी बड़ा है, नंबर ऑफ पेजेस जो हैं इस विज्ञापन के काफ़ी, बहुत सारे पेजेस हैं इसमें, जिसमें सारी बातों को समाहित करने का प्रयास किया गया है। मैं आप लोगों ने इस विज्ञापन को बहुत सारे चैनल्स में, बहुत सारे माध्यमों से देख लिया होगा, तो बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं बात नहीं करूँगा, केवल आपको ये एक जानकारी के रूप में इस विज्ञापन को मैं आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो आप नोट कर लें। एक तो ये है कि last date of receipt of application, मतलब अंतिम तिथि जो है आवेदन पत्र जमा करने की, वो है 21/2/2023, यानी 21 फरवरी से पहले पहले आप ये जमा कर लें। अब जब मैं कह रहा हूँ आवेदन पत्र जमा करने की, तो इसका सीधा मतलब ये मत समझें कि इसको डाक से भेजना है या बाई पोस्ट या रजिस्टर्ड भेजना है। इसके लिए आपको ऑनलाइन ही प्रोसेस करना पड़ेगा। ऑनलाइन प्रोसेस करने के लिए आपको एक वेबसाइट बताया है इन्होंने, ये लिंक है, हाउ टू अप्लाई वाला सेक्शन जब आप जाएंगे पॉइंट टू पे, तो वहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा। U P S C online dot N I C dot in, यहाँ पर जाएंगे तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस भी इसमें समझाया है। आप इस पीडीएफ को डाउन कर ली, कर ही लिए होंगे अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। 159 पेजेस इसमें है, तो आपको पूरे समझने पड़ेंगे, पूरा सिलेबस इसमें मिल जाएगा आपको। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन के बाद आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म का प्रोसेस पूरा करना है। अब इसमें और एक दो बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। लास्ट डेट ऑफ रिसिप्ट मैंने पहले ही बता दिया, इक्कीस फरवरी शाम छः बजे तक का समय दिया है। रॉन्ग आंसर्स के लिए पेनल्टी है। Wrong answers marked by a candidate in the objective type papers, इसमें एक पेनल्टी सिस्टम लगाया गया है। नेगेटिव मार्किंग का क्या क्राइटेरिया है वो आपको आगे समझ में आ जाएगा जब आप पूरा नोटिफिकेशन को पढ़ेंगे। आ, मोबाइल फ़ोन नहीं लेके जाना है आपको, मोबाइल फ़ोन पूरी तरह से बैन है, आपको नहीं ले जाना है सेंटर पे। और इसमें और कौन-कौन सी बात है, ये सारे सर्विसेज हैं जिन पर पोस्टिंग होनी है। Indian administrative service, foreign service, police service, audit and account service, civil service, civil account service, corporate law service, defence account service, defence state service, information service, postal service, P N T accounts and finance, railway protection, revenue service, revenue service, income tax, trade service, ये सारे सर्विसेज हैं जिनमें आपको पोस्टिंग मिलती है।
नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर 1105 बताया गया है। मेरी जानकारी में काफ़ी बड़ा पोस्ट है ये। नंबर ऑफ पोस्ट की अगर बात करें तो काफ़ी बड़ी संख्या में इस बार पद आ रहे हैं आपके लिए। मौके अच्छे हैं, मौके अच्छे हैं, इसका मतलब आप ये समझिए कंपटीशन भी अच्छा है। और क्या बात इसमें और कुछ है जो हम बात समझने की कोशिश करें। आ, ये सारे सर्विस के डिटेल्स दिए गए हैं, आ, जिनमें डिसेबिलिटी के लोगों को जहाँ जहाँ पर आ, बताया गया है कि आइडेंटिफाई करना है, वो अलग-अलग ढंग से इसमें बताया गया है। विज्ञापन में थोड़ा बहुत और कुछ कुछ हम समझ लें, जितनी बातें हम शॉर्ट में समझना चाहते हैं उन्हीं पर हम बात कर रहे हैं। बाकी आपको ये बात पता ही है कि काफ़ी बड़ा विज्ञापन है, तो इसको ये सेंटर की एक लिस्ट है, टू ए में दिया गया है कहाँ कहाँ पर इसका सेंटर होगा, ये आप खुद खोज सकते हैं। उसमें आपके शहर के आसपास कौन सा सेंटर हो सकता है। जैसे मैं छत्तीसगढ़ की बात करूँ तो रायपुर में सेंटर है, पास में अगर बात करूँ मैं तो संबलपुर में सेंटर बता रहा है एक, नागपुर में भी सेंटर होगा संभवतः। तो ये सब आप देख सकते हैं अपने इंदौर में सेंटर है, ग्वालियर में सेंटर है, तो आप अपने शहर के आसपास कहाँ पर सेंटर हो सकता है ये चूज़ कर लें। सिविल सर्विस मेंस का कहाँ कहाँ सेंटर होगा वो भी इसमें दिया है। वो पिछला जो टेबल था उसमें आपको ये समझाया था कि कहाँ कहाँ प्रीलिम्स के सेंटर होंगे। अब आगे बात कर लें, कुछ और है। प्लान ऑफ एग्जामिनेशन इसमें दिया गया है, टू सक्सेसिव स्टेजेस। पहला सिविल सर्विस प्रिलिमिनरी जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं, और दूसरा सिविल सर्विसेज मेन जिसमें रिटर्न विथ इंटरव्यू होगा। तो ये तीन प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा आपको। पहले आपको एग्जामिनेशन प्रीलिम्स का देना पड़ेगा, उसके बाद आपको मेंस का देना पड़ेगा, देन फिर आप पहुँचेंगे इंटरव्यू में। अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं प्रीलिम्स को तो बात आती है मेंस की, और फिर मेंस क्वालिफाई करने के बाद आपकी बात आती है इंटरव्यू की, और इस तरह से आपका कंबाइंड मेरिट लिस्ट बन जाता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, नेशनलिटी वगैरह की बात की गई है, एज लिमिट की बात की गई है, 21 से 32 तक की बात की गई है। तो ये सारी चीज़ें आपको तभी और स्पष्ट होंगी जब आप इसको पूरा डिटेल निकाल करके पढ़ेंगे, समझेंगे, क्योंकि इसमें पूरा आपका सिलेबस भी है, इसलिए इसलिए शायद ये काफ़ी लंबा विज्ञापन बन गया है। तो मैं समझता हूँ कि मैंने जो काम की बातें हैं वो सब आपके साथ शेयर कर ली हैं, और पूरी डिटेल में अगर आपको समझना हो तो एक बार आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लें। मेरी पूरी शुभकामनाएँ हैं कि आप इस परीक्षा में सफल हों। इन्हीं भावनाओं के साथ इस वीडियो को यहीं पर विराम देता हूँ। आगे वीडियो में फिर आपसे बात करेंगे। नमस्कार।